साथियों का हमारे अपने Krishi Kheti यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे सरसों पे यूरिया खाद का उपयोग कब करें। किसान साथियों, बहुत सारे किसान इस बात से जानकारी से भिन्न रहते हैं कि वो यूरिया खाद का उपयोग या तो बहुत जल्दी कर देते हैं या फिर जब हमारी सरसों की फसल में फ्लावरिंग स्टेज शुरू हो जाती है उस समय अर्थात द्वितीय पिलाई के समय यूरिया खाद का प्रयोग करते हैं। किसान साथियों, हमें यूरिया खाद का प्रयोग सरसों में जब हमारी पहली सिंचाई करते हैं, जब हमारी फसल 25 से 30 दिन की हो जाती है, उस समय हमें यूरिया खाद का प्रयोग करना है। किसान साथियों, जैसे कि हम देख रहे हैं इस खेत में अब यूरिया खाद का प्रयोग किया जा रहा है और इस खेत में ये फसल सरसों की लगभग एक महीने की हो चुकी है। अब इसमें द्वितीय पिलाई की जाएगी। किसान साथियों, इस समय यूरिया खाद देने के क्या फ़ायदे हैं? किसान साथियों, अगर हम इस समय यूरिया खाद सरसों की खेत में देते हैं तो हमारी सरसों में जो फ्लावरिंग स्टेज होती है वो अच्छी निकलेगी, पौधे में क्लोरोफिल की मात्रा अधिक बनेगी और जिससे हमारा पौधा मजबूत होगा और अच्छी बढ़वार करेगा। लेकिन किसान साथियों, जब हमारी सरसों की फसल में फ्लावरिंग शुरू हो जाती है, अगर उस समय हम यूरिया खाद का प्रयोग करते हैं तो हमारी फसल में ग्रोथ बढ़ जाती है और फूलों की संख्या कम हो जाती है या फूलों का आकार भी कम हो सकता है। तो किसान साथियों, हमें सरसों में यूरिया खाद देने का सही तरीका केवल द्वितीय पिलाई किस्म में ही हमें यूरिया खाद का प्रयोग करना है। तो किसान साथियों, आपको यह जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो Krishi Kheti यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।